नए साल 2023 के पहले ही दिन देश को महंगाई का झटका लगा है। एक जनवरी 2023 से कमर्शियल रसोई गैस सिलेंडर के दाम बढ़ गए हैं। एक जनवरी से पेट्रोलियम कंपनियों ने कमर्शियल गैस सिलेंडर के दामों में 25 रुपए तक की बढ़ोतरी की है। सिलेंडर के दामों में दिल्ली से लेकर कोलकाता और चेन्नई तक बढ़ोतरी की गई है। हालांकि घरेलू रसोई गैस सिलेंडर के दामों में किसी भी तरह का बदलाव नहीं किया गया है। आपको बता दें कि हर महीने की पहली तारीख को पेट्रोलियम कंपनियां रसोई गैस सिलेंडर की नई कीमतें निर्धारित करती हैं। इसी को लेकर कांग्रेस ने भी तंज कस दिया है। अब कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमतों में बढ़ोतरी को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने केंद्र सरकार पर कांग्रेस ने हमला बोला है। कांग्रेस ने केंद्र पर कटाक्ष करते हुए कहा कि देश के लोगों को ये केंद्र सरकार की ओर से नए साल का तोहफा है। कमर्शियल गैस सिलेंडर अब पच्चीस रुपये महंगा हुआ है, ये तो शुरुआत है। कमर्शियल गैस सिलेंडर के उपभोक्ताओं को अब 19 किलो के रसोई गैस के प्रति सिलेंडर के लिए पच्चीस रुपये अधिक चुकाने होंगे। कमर्शियल गैस सिलेंडर के दामों में हुई बढ़ोतरी से रेस्टोरेंट प्रभावित होंगे और इसका असर परोक्ष रूप से उपभोक्ता पर भी पड़ेगा। गैस के दाम बढ़ने की वजह से अब आपको बाहर से खाना ऑर्डर करना अधिक महंगा हो जाएगा। दाम में बढ़ोतरी के बाद कमर्शियल गैस सिलेंडर के दाम दिल्ली में सत्रह सौ अड़सठ रुपये, मुंबई में सत्रह सौ इक्कीस रुपये, कोलकाता में अठारह सौ सत्तर रुपये और चेन्नई में उन्नीस सौ सत्रह रुपये हो जाएगा।